Jammu and Kashmir में Real Estate यानी कि अगर आपको कोई प्लॉट खरीदना या बेचना है, आपको कोई बिल्डिंग खरीदनी या बेचनी है, किसी भी तरीके की Real Estate की प्रॉपर्टी को खरीदना है, बेचना है, एक्वायर करना है, तो उसे अब Real Estate Regulation and Development Act 2016 के तहत किया जाएगा। जो Jammu Kashmir का अपना Real Estate का रेगुलेशन का एक्ट था उसे रिपील कर दिया गया और अब Jammu and Kashmir रीऑर्गेनाइजेशन के थर्ड ऑर्डर में इस सेंट्रल लॉ को Jammu Kashmir पर एप्लीकेबल कर दिया गया है। लेकिन इसमें जो तरमीम की गई है उसमें एक कहा गया है कि Jammu and Kashmir की सरकार यानी कि Union Territory of Jammu and Kashmir की सरकार जो है वो रूल्स बनाएगी ये तय करते हुए कि Jammu Kashmir में Real Estate के लिए अगर आपको रजिस्ट्रेशन करवानी है कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, अगर आपको एप्लीकेशन फ़ी भरनी है किन किन कितनी फ़ी आपको जो है वो भरनी पड़ेगी, उसके अलावा कितनी देर तक आपकी रजिस्ट्रेशन वैलिड रहेगी, आपने रजिस्ट्रेशन करवानी किसके पास है, ये सारी चीज़ें इसके लेकर जो कानून है वो Jammu and Kashmir की सरकार को बनाने हैं। ये कानून जो है, जो एक्ट है उसमें कहा गया है कि Jammu Kashmir की सरकार को ये रूल्स छः महीने के अंदर अंदर बनाने हैं इस कानून के लागू होने के बाद। कानून इमीडिएट इफेक्ट से जो है Jammu Kashmir पर लागू हो चुका है, लेकिन जैसा कि आप लोगों को भी मालूम है कि Jammu Kashmir में अभी कोई भी सरकार नहीं है। इस एक्ट में स्ट्रिक्ट तौर पर यह कहा गया है कि रूल, कोई भी रूल अगर इस एक्ट के तहत बनाया जाएगा Real Estate को गवर्न करने के लिए, तो उस रूल को पहले बोथ हाउसेज ऑफ लेजिस्लेचर को क्रॉस करना पड़ेगा, यानी कि जो दो हाउसेज हैं लेजिस्लेचर के, जब तक उसमें ये कानून पास नहीं होते तब तक वो लागू नहीं किए जाएंगे। यूनियन टेरिटरी के केसेस में अगर एक ही हाउस है तो उस हाउस में पहले इन रूल्स को प्रेजेंट किया जाएगा, उसके बाद ही ये कानून लागू होंगे। अब अभी तो Jammu Kashmir में क्योंकि सरकार नहीं है तो ये भी यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट को सोचना होगा कि किस तरीके से इन कानूनों को छः महीने के अंदर अंदर बनाया जाएगा। उसके अलावा ये जो पूरा का पूरा कानून है, क्योंकि अब ये लागू हो चुका है, इस एक्ट में ये भी है कि एक साल के अंदर अंदर Real Estate रेगुलेटरी अथॉरिटी को एस्टैब्लिश करना होगा। ये रेगुलेटरी अथॉरिटी जो है ये इंश्योर करेगी कि इस पूरे एक्ट की इंप्लीमेंटेशन Jammu and Kashmir में हो जाए। इंप्लीमेंटेशन के लिए जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है इसमें अब होगा कौन कौन, एक चेयरपर्सन और दो मेंबर्स जो हैं उसे सरकार अपॉइंट करेगी, यानी कि Union Territory of Jammu Kashmir की जो सरकार बनेगी वो अपॉइंट करेगी कि इस रेगुलेटरी अथॉरिटी में कौन कौन होगा, एक चेयरपर्सन भी और दो मेंबर्स भी। लेकिन अपॉइंटमेंट से पहले जो रिकमेंडेशंस है वो सिलेक्शन कमेटी देगी, और सिलेक्शन कमेटी में Chief Justice of High Court या फिर उनका कोई नॉमिनी, उसके अलावा Secretary of Housing and Urban Development Department और लॉ सेक्रेटरी, इन तीन लोगों की सिलेक्शन कमेटी बनेगी। सिलेक्शन कमेटी जो है वो नाम रिकमेंड करेगी सरकार को और सरकार चेयरमैन और दो मेंबर्स को अपॉइंट करेगी। अब चेयरमैन के लिए ये कहा गया है कि चेयरमैन के पास कम से कम 25 साल का एक्सपीरियंस Real Estate के मामलों में, हाउसिंग के मामलों में, इंफ्रास्ट्रक्चर के मामलों में, इकोनॉमिक्स के मामलों में होना ज़रूरी है।
और जो दो मेंबर्स अपॉइंट किए जाएंगे उनमें भी पंद्रह साल का जो है एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उसके अलावा एक एपेलेट ट्रिब्यूनल भी बनाया जाएगा, यानी कि Real Estate के जितने भी मामले होंगे वो हाई कोर्ट के पास नहीं जाएंगे, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पास नहीं जाएंगे, वो उस एपेलेट ट्रिब्यूनल में जाएंगे। अगर आपने कोई Real Estate प्रॉपर्टी खरीदी है या बेची है, कोई प्रॉब्लम्स आ रही है उसमें, तो आप अगर खुश नहीं है रेगुलेटरी अथॉरिटी के ऑर्डर के साथ, तो आप उसे अपील करने के लिए उस ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं। उस ट्रिब्यूनल को भी फॉर्म करने की जिम्मेदारी जो है वो यूनियन टेरिटरी की गवर्नमेंट को दी गई है। यानी कि Jammu Kashmir में जिस जिस जगह पर भी कोई प्लॉट्स हैं खरीदने, प्लॉट्स को खरीदना या बेचना है, कोई बिल्डिंग है, किसी भी तरीके की Real Estate की प्रॉपर्टी को खरीदना या बेचना है, उसके रिगार्डिंग कानून जो है वो Jammu Kashmir की यूनियन टेरिटरी बनाएगी।